नमस्कार सातियों जय हिन जय भारत स्वागत है आपका सभी सातियों का समाधान इस्टेडी चैनल में जैसा कि आपको मालूम है पलपल की जानकरी और हर एकजावन से संबंदित जानकरी आपके सामने में डेली रखते हैं और सरुसेश्ट और बेश्ट प्लेटफॉर्म है या आपके लिए तो सातियों आज हम आपके सामने ऐसी सांदार और जानदार महत्पुर्ण इंप्रोटेंट जानकरी लेके हाजिर है जी हां जिस भी सातिय ने जिस भी भाई ने बीएसेप का फॉर्म डाला है बार्डर सिक्यूरिटी फोर्स का तो उनके लिए हम लेके हाजिर है बीएसेप का स्लेबस जी हम बीएसेप की एक्जाम का सिलेबस और एक्जाम पेटर्न कैसा रहने वाला है क्या-क्या आने वाला है यह आपके सामने लेके हाजिर है तो आज हम जानेंगे कि एक्जाम में क्या-क्या पूछा जाने वाला है बार्डर सिक्यूरिटी फोर्स BSF की जो आपका head constable है न सब इंस्पेक्टर और CT की जो वेगन सी निकली थी है उसका exam का syllabus क्या है क्या-क्या पूछने वाला है और कितने नंबर से आपको qualify करना है यानि आपकी कितने नंबर आएंगे तो आप exam qualify कर लोगे सब detail फुरुवक जाने के साथियो बस वीडियो में अ notification मिलता रहे चलिए प्यारे सातियों जानेंगे आपके सामने बहुती बढ़िया और सांदर जानकरे लिखे हजिर है जैसा कि आपको मालूम है आपकी वेकन सीनिकली थी BSF की 2020 की head constable SI और CT वाटर विंग की तो इसका exam pattern हम जानेंगे क्या रहने वाला है तो बता दू मैं exam pattern आ अपकी exam होगी कितने दो phase में होगी आपकी exam पहले आपका रिटन exam होगा जिसमें test होग आपका OMR-based याने offline exam होने वाला है और OMR-sit पे होने वाला है आपको गोले-काले करना होगा ओके तो ध्यान में रखना है पहला exam return होगा OMR-sit पे और गोले-काले करना है MCQ format रहेंगे याने वस्तुने प्रशन रहेंगे और सेकेंड फेस में आपका डाकुमेंट वेरिफिकेशन फिजीकल मेजरमेंट फिजीकल एफिसेंसी टेस्ट टेस्ट ट्रेड और मेडिकल एक्जाम यह सब होगे तो दो पेटर्न में एक्जाम होगी टोटल है ओके ध्यान रखना है पहला फेबरेर को रिक्रूपमेंट आया था आपके सामने और ओफलाइन एप्लिकेशन भरने की लाजट टी आपकी 16 मार्च तो अगर आप सभी सात्यों ने अगर अभी तक फॉर्म ने एपलाई किया है तो अभी भी आपके सामने डेट है आप जल्दी से एपलाई कर दे चलिए अभी जो फर्स्ट एक्जाम की डेट है वह अभी आई नहीं है है ना फर्स्ट एक्जाम की आपकी डेट जो है नहीं आई है तो आपको बिल्कुल वेबसाइट पे आजाएगी आपके इमेल पे आजाएगी जब भी एक्जाम की डेट आए और सेकेंड एक्जाम की डेट आ करने के लिए साथी अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए और चेनल को वेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको समय सब में पर नौटिपिकेशन मिलता रहे और आपको बिल्कुल बताया जाएगा इसका सिलेबस भी करवाया करेंगे और सेस्टी को 35 प्रेशा या आपको 40 से 35 नंबर से 40 नंबर अगर आपके आजाते है शातियों तो बिल्कुल आपका एक्जाम क्वालिफाई हो जाता है यहां आपको ध्यान में रखना है फिर उस आपको फर्स्ट एक्जाम क्वालिफाई करने के बाद सेकृण एक प्रिजिकल के लिए और मेटिकल के लिए ओके आप फीट रहें और सामदर रहें सभी सातियों को बहुत बहुत बदाई ताकि वो सभी सिलेक्शन ले सके तो सातियों आपके सामने दो तरह की वेकेंसी निकलीती एक हेड कॉंस्टेबल की एक SI की है ना और CT क्रेव की तो इनका जो सिलेबस रहने वाला है वह इस प्रकार रहेगा चलिए देखते हैं BSF 2020 return exam for the post of head constable head constable master head constable ED head constable workshop और CT क्रेव के लिए निकला था तो इसका सिलेबस क्या रहने वाला है देखिए पार्ट A subject और question और marks कितने कितने रहने वाले पहले पार्ट में आपका general knowledge और awareness पूछेगा gender knowledge and awareness के अंतरगत आपका क्या क्या आएगा जैसे आपका static gk और current फिर आ गया अंतराश्टी और राश्टी या सब आपको करवाया जाएगा 35 mark का पूछा जाएगा और 35 question रहेंगे पार्ट B में आपका reasoning ability रहेगा साधारान सी reasoning रहेंगी आपकी coding recording वगेरे हो गया और इसमें आपका 35 question रहेंगे और 35 नंबर का और पार्ट C पार्ट C में आपका रहेगा numerical ability जी हाँ math के question पूछे जाएगे सामान ने अंक गणिच से संबंदित सभी question और 30 नंबर का पूछा जाएगा आपका math और 30 question रहेंगे इसमें इस प्रकार आपका total जो exam होने वाला है वह 100 नंबर का होने वाला है ध्यान में रखना है 100 प्रस्ण और 100 नंबर का रहेगा चलिए अब जानेंगे हम लोग second आपके सामने second syllabus है BSF 2020 return exam for the post of SI master देखिए अब SI का syllabus आपके सामने है SI का syllabus क्या क्या रहने वाला है देखते SI master SIED SI workshop तो इसका exam चार पार्ट में होगा friends चार पार्ट में क्या क्या हो जाएगा पार्ट A, पार्ट B और पार्ट C तो same रहेंगे सभी सातियों के लिए है ना तो यहाँ पे question कम कर दिये जाएगे 25 marks का आपका general knowledge of awareness पूछे जाएगा 25 नंबर का आपका reasoning ability रहेगा और 25 नंबर का आपका numerical ability रहेगा maths और पार्ट D में आपका trade awareness आजाता है SI याने sub inspector के लिए 25 नंबर का पूछा जाएगा trade awareness इसमें technical के लिए निकला है तो सभी सातियों को पूछा जाएगा उनके trade सम्मदित से ओके यहाँ आपको ध्यान में रहेगा टोटल सव नंबर का पूछा जाएगा नोट डाउन कर ले तो फ्रेंट्स यहाँ था सांदर सिलेबस आपको पसंद आया हो तो वीडियो को like कीजिए subscribe कीजिए और सभी फाउजी भाईयों को जो फाउजी बनना चाहते हैं उनको दिल से बदाई हो best of luck आप तैयारी सुरू कर दीजिए सांदर तैयारी रहना चाहिए धन्यवाद स्वागत है आपका पुना समाधान इस्टेडी चैनल में और फ्रेंट्स कमेंट करके बताए आपको अगर सिलेबस पढ़ना है तो हम बिल्कुल पढ़ाएंगे टेंसन न लीजि स्वागत है आपका पुना समाधान इस्टेडी चैनल में धन्यवाद अधिक से अधिक वीडियो को सेर करे वेला आइकन को दबादे जहिन जय भाग